हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? गणित की इस कक्षा में आप सभी बच्चों का स्वागत है। तो बच्चों, आज हमारा चैप्टर है chapter second, Shapes and Angles, आकृतियाँ और कोण। तो बच्चों, आज हम कुछ शेप्स के बारे में जानेंगे और कुछ एंगल्स के बारे में जानेंगे। तो आओ जानते हैं और समझते हैं। आओ, अब ये किसकी शेप आपको दिख रही है? हम्म, ये है ट्रायंगल यानी कि त्रिभुज। तो ये देखो, ये है ट्रायंगल, त्रिभुज। और ये किसकी शेप आपको दिखाई दे रही है, पहचान सकते हैं बच्चों? ये है एक आयत यानी कि रेक्टेंगल। और आयत की आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती है, जैसे ये वाली लंबाई और ये वाली लंबाई इक्वल है और ये वाली आपकी जो विड्थ है वो इक्वल है, तो ये है रेक्टेंगल। और बच्चों, ये किसकी शेप है? हम्म, पर ये रेक्टेंगल नहीं है ये बच्चों, ये है स्क्वायर। इसकी फोर साइड्स होती है और ये सभी की सभी इक्वल होती है। तो क्या है ये? स्क्वायर, वर्ग। स्क्वायर और रेक्टेंगल में क्या डिफरेंस है? रेक्टेंगल में आमने सामने की जो साइड्स होती है वो इक्वल होती है, चारों साइड्स इक्वल नहीं होती है, लेकिन स्क्वायर में चारों साइड्स इक्वल होती है। तो ये दोनों में डिफरेंस है, आपको दिख भी रहा होगा। आप ध्यान से इन शेप्स को देखिए और इनका डिफरेंस भी पहचानिए। बच्चों, ये कैसी शेप है? ये है एक सर्कल यानी कि वृत्त। आपकी मम्मी की बैंगल्स भी इसी शेप की होती है ना जी, ये है वृत्त यानी कि सर्कल। बच्चों, ये कैसी शेप है? ये आपके स्कूल में भी आपने देखा होगा ना, चौक का डब्बा, ठीक है बच्चों। सामने से तो ये एक तरह से रेक्टेंगल है क्योंकि इसकी आमने सामने की भुजाएँ इक्वल है, लेकिन असल में ये थ्री डी शेप है। कैसी शेप है ये? थ्री डी यानी कि थ्री डायमेंशनल शेप, त्रिआयामी आकृति है। इसमें आपके पास ये देखो, ये है आपकी लंबाई, ये है ऊंचाई, और ये जो आपको ये वाली दिख रही है साइड, ये है चौड़ाई। तो ये थ्री डी शेप है। और ये है क्यूबॉइड यानी कि घनाभ। क्या है ये? क्यूबॉइड। ये थ्री डी शेप है, थ्री डायमेंशनल शेप है ये। इसमें लंबाई, चौड़ाई यहाँ से देख रहे होंगे, और ऊंचाई, थ्री साइड्स इसकी इस तरह से दी होती है। तो ये क्या है? एक तरह से क्यूबॉइड है और ये इसे घनाभ कहते हैं। समझ आया बच्चों?
ये कैसी शेप आपको नज़र आ रही है बच्चों? ये भी क्यूबॉइड की तरह ही है ना, लेकिन बच्चों क्यूबॉइड नहीं है ये ये है क्यूब। क्योंकि क्यूब में क्या है, इसकी जितनी भी साइड्स है वो इक्वल है। ये ये वाली साइड चाहे इसकी लंबाई है, चौड़ाई है या फिर ये ऊंचाई है, ये सारी साइड इसकी इक्वल होती है। तो इसलिए ये क्या है, घन, यानी कि क्यूब क्यूब है ये। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको एक ये भी दिखा दूं। देखो इसमें आपके पास जो ये लंबाई थी और ये चौड़ाई थी, इसमें लंबाई और चौड़ाई जो भी है वो इक्वल नहीं है और इसकी ये चौड़ाई भी लंबाई जैसी नहीं है। तो इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई डिफरेंस डिफरेंस है, डिफरेंट है, लेकिन इसमें जो इसकी लंबाई है, चाहे चौड़ा ऊंचाई है या फिर चौड़ाई है, वो सारी की सारी इक्वल है। इसकी लेंथ, विड्थ और जो हाइट है वो इक्वल है। इसमें लेंथ, इसकी जो लेंथ है, इसकी ये विड्थ है और इसकी जो हाइट है वो डिफरेंट है। तो ये क्यूब है और ये क्यूबॉइड है। तो मुझे लगता है कि आपको क्यूब और क्यूबॉइड में डिफरेंस पता लग गया है। बच्चों ये कैसी शेप है, ये आपको सामने दिख भी रहा है। ये वैसे एक तरह से ये आपकी जो बर्थडे कैप होती है वो है, और ये एक शंकु के आकार की होती है, ये भी थ्री डी शेप होती है। तो इस तरह की शेप को क्या कहते हैं हम, शंकु, कोन। बच्चों ये कैसी शेप है, ये है सिलेंडर यानी कि बेलन, ये सिलेंड्रिकल शेप है, ठीक है, और ये इसे बेलनाकार आकृति कहते हैं। तो देखो बच्चों, आपको यहाँ पे बहुत सारी Shapes की चीज़ें दिखाई दे रही है। तो आप इन Shapes को पहचान पाओगे कि ये जो जितनी भी यहाँ पर चीज़ें हैं वो किस किस शेप की है। तो ये है स्क्वायर शेप और इसे क्यूबॉइड शेप भी कह सकते हैं, ठीक है। और ये है सिलेंड्रिकल शेप, ये है सर्कल शेप, ये है कोन, ये है क्यूब यानी कि घन, ये है क्यूबॉइड यानी कि घनाभ। और आपकी जो ये माचिस है ये भी एक तरह से सामने से देखो तो रेक्टेंगल की शेप है, और अगर इस तरह से देखो तो ये एक तरह से क्यूबॉइड की शेप है। तो बच्चों समझ आ गया आपको। और ये है ट्रायंगल, ये है रेक्टेंगल, ये है स्क्वायर और ये है सर्कल की शेप में। तो अभी Shapes के बारे में हमें अच्छे से समझ आ गया है। बच्चों ये है मीना और ये है टीना। मीना और टीना दोनों बहनें हैं। तो एक दिन ये क्या कर रही थी, माचिस की तीलियों से दोनों कुछ आकृतियां बना रही थी। तभी वहां पर मोनू आया। मोनू ने इन दोनों को एक चैलेंज किया।
कि तुम दोनों एक जैसी आकृतियाँ बनाओगी, यानी कि जैसे मीना आकृति बनाएगी वैसे ही टीना आकृति बनाएगी, लेकिन बिना देखे हुए बनानी है और एक दूसरे से सवाल पूछ सकती है। तो दोनों ने चैलेंज को एक्सेप्ट किया और फिर मीना ने आकृति बनानी शुरू की, लेकिन टीना को नहीं दिखाई। टीना उससे क्वेश्चन पूछ रही थी तो वो वैसी ही आकृति बनाने की कोशिश कर रही थी। तो आओ देखते हैं कि मीना ने कैसी आकृति बनाई थी। मीना ने माचिस की तिलियों से ऐसी आकृति बनाई, यानी कि छह तिलियां ली और ये आकृति बंद है। तो टीना बिना देखे ही ऐसी आकृति बना रही थी और मीना से क्वेश्चन पूछ रही थी कि आकृति कैसी है, तो कहा बंद है। कितनी भुजाएं हैं? छः है। तो देखो फिर टीना ने कैसी आकृति बनाई। तो बच्चों, टीना ने ऐसी आकृति बनाई, कैसी? ऐसी थी। तो इसमें भी छह तिलियां ही जैसे मीना ने बनाई थी, एक दो तीन चार पाँच छः, लेकिन टीना की भी वैसी छह तिलियों की आकृति थी, एक दो तीन चार पाँच छः। पर आप बता सकते हो क्या ये दोनों आकृतियां एक जैसी है? नहीं। तो फिर ये भी बंद आकृति है तो ये भी बंद आकृति है, तो दोनों अलग-अलग कैसे हो गई? फिर टीना ने कहा कि मैं दूसरी बार कोशिश करती हूँ वैसी ही आकृति बनाने की, बिना देखे कि छह तिलियाँ होनी चाहिए और आकृति बंद होनी चाहिए। तो देखते हैं फिर टीना ने कैसी आकृति बनाई। बच्चों, टीना ने दूसरी बार बिना देखे छह तिलियों से बंद आकृति इस तरह की बनाई, लेकिन क्या ये इस जैसी थी? इस जैसी है? बताओ, ये दोनों के एक समान है? नहीं। तो टीना ने कहा, मीना मैंने क्या ठीक बनाई आकृति? मीना ने कहा, नहीं, तुम्हारी आकृति मुझ जैसी नहीं है। तो देखो ये आकृतियाँ अलग क्यों हैं? इस तरह से देखो ये दो आकृतियाँ जो कि टीना ने बनाई थी और ये आकृति मीना ने बनाई थी। दो, इन दोनों आकृतियों में देखो तीनों आकृतियाँ के समान है? नहीं। अब टीना कोशिश करके थक गई और उसने मोनू से पूछा कि मोनू, मैं मीना जैसी आकृति क्यों नहीं बना पा रही? तो मोनू ने कहा कि टीना, तुम्हारी आकृतियाँ एक जैसी इसलिए नहीं हैं क्योंकि इनके बीच का जो कोण है वो बराबर नहीं है। तो अब इन्होंने पूछा कोण, कोण क्या होता है? तो बच्चों अब समझते हैं कि कोण क्या होता है। बच्चों कोण होता है, जैसे देखो ये, ये एक बिंदु है, ये दो जो तिलियां हैं इस बिंदु से मिल रही है। तो जहाँ पर दो भुजाएं आपस में किसी बिंदु पर मिलती है वहाँ पर एक कोण बनता है। तो ये आपको जो ये इस तरह से मैं आपको एक लाइन खींचकर दिखा रही हूँ, ये एक कोण है जो ये जहाँ पर दो भुजाएं आपस में जिस बिंदु पर मिलती है वहाँ पर एक कोण बनता है। तो इससे क्या कहते हैं, एंगल। तो देखो इनके बीच में जैसे यहाँ पर भी आपके पास दो तिनियाँ या दो भुजाएं मिलती हुई दिख रही है जिस बिंदु पर, तो वहाँ पर भी क्या बना एक कोण, यहाँ पर भी क्या बना एक कोण, यहाँ पर भी क्या बना एक कोण, और यहाँ पर भी देखो आप देख सकते हैं क्या बना एक कोण, और यहाँ पर भी क्या बना एक कोण। तो आप देखो कि इसके कोण और इनके कोण क्या समान हैं। तो मोनू ने कहा था मीना और टीना से, जब तुम्हारे एंगल्स आपस में जो कोण हैं वो बराबर होंगे तो आपकी आकृतियाँ भी एक जैसी होंगी। भुजाएं तो समान हैं लेकिन कोण एक जैसे नहीं होने के कारण तुम्हारी आकृतियाँ एक जैसी नहीं हैं। तो आपको पता लग गया कि जहाँ पर जैसे मैंने ये दो भुजाएं बनाई, ये एक भुजा ये दूसरी भुजा, जहाँ पर मैं जिस बिंदु पर जोड़ रही हूँ वहाँ पर क्या बना एक कोण, और इस बिंदु को बोलते हैं हम वर्टेक्स। क्या कहते हैं? वर्टेक्स, यानी कि शीर्ष, और इसे कहते हैं हम अंश। किस अंश से कोण बना है, यानी कि डिग्री। तो आपको समझ आ गया कि इसके, इसकी आकृतियाँ एक जैसी क्यों नहीं थी। भुजाएं तो एक जैसी थी, तिलियां एक जैसी थी और आकृतियां भी बनती, लेकिन कोण अलग-अलग होने के कारण ये क्या है आकृतियाँ, सभी आकृतियाँ अलग-अलग है। तो आज के लिए इतना ही।